हाँ, कान पकड़ के थप्पड़।
अच्छा।
हाँ भागो। नहीं था मेरा बेटा इतना आगे बढ़ गया बदमाशी बहुत करता था।
जी, जी। बहुत बदमाशी का।
हाँ आता कहीं से बाहर से खेल के बोलता है कि मम अम्मा।
माँ और बेटे का रिश्ता सबसे पाक पवित्र, और माँ अपने बेटे के खातिर कुछ भी कर सकती है और बेटा माँ के लिए कुछ भी कर सकता है। जी हाँ, ऐसे ही रिश्ते की डोर में बंधा है पवन और उनकी माँ का रिश्ता। आज पवन कितने भी बड़े सुपरस्टार हैं, लेकिन उनकी माँ उन्हें थप्पड़ लगाना बिल्कुल नहीं भूलती। इन दिनों पवन सिंह की माँ का एक वीडियो बड़ी तेजी से मीडिया में वायरल हो रहा है और इसे लोग बहुत पसंद भी कर रहे हैं। A to Z Bihar channel पर आप इस इंटरव्यू को देख सकते हैं। और यहाँ पर पहली बार पवन सिंह की माँ मीडिया से बात कर रही हैं, दिल खोल करके बात कर रही हैं। बेटा बहुत बड़ा सुपरस्टार बन गया है, लेकिन माँ के लिए आज भी बेटा ही है। इसलिए तो यहाँ पर ये बात बताते हुए बिल्कुल नहीं हिचकिचाती हैं उनकी माँ कि वो उन्हें थप्पड़ लगाना तो नहीं भूलती, लेकिन अगर घर में नॉनवेज बन रहा है और उस वक्त पवन सिंह घर में हैं तो वो नौकरों से खाना नहीं बनवाते, बल्कि अपनी माँ के लिए खुद खाना बनाते हैं और उन्हें सर्व करते हैं। पवन सिंह अपनी माँ को अम्मा कहते हैं और पवन सिंह का ही देखा देखी उनके घर में सभी उनकी माँ को अम्मा कहते हैं। पवन सिंह के दो बड़े भाई हैं, एक बहन है जिनका नाम माला है। यहाँ पर पवन सिंह की फिल्म योद्धा के बारे में उनकी माँ बात करते हुए ये कहती हैं कि जब उन्होंने फिल्म योद्धा को बड़े पर्दे पर देखा और उसके एक्शन सीन में पवन सिंह को घायल देखा तो वो छटपटा कर बेहोश हो गई हॉल में ही। और सिनेमा हॉल में जब वो बेहोश हो गई तब उनके बड़े भाई के बेटे उनके साथ गए हुए थे और उस वक्त उस सिनेमा हॉल में कोई ये नहीं जानता था कि वो पवन सिंह की मम्मी है, लेकिन उस बच्चे ने तुरंत अपने पिताजी यानी कि पवन के बड़े भाई रानू को फोन लगाया और रानू तुरंत अपनी माँ के लिए दौड़े चले आए सिनेमा हॉल। वहां देखा तो माँ की तीमारदारी में सिनेमा हॉल के सभी लोग लगे हुए थे, क्योंकि वहां बैठे सभी लोगों को पता चल चुका था ये किसी और की नहीं पावर स्टार पवन सिंह की माँ है। बाद में जैसे ही ये सब कुछ पवन सिंह को पता चला तो उन्होंने अपनी माँ को समझाया कि ये सारी कुछ चीज़ें जो एक्शन सीन फिल्मों में होता है वो रियल नहीं होता है, वो नकली होता है और इसमें टमाटो जूस का इस्तेमाल किया जाता है। ऐ-, इतना सुनने के बाद भले ही माँ को शांति हो गई हो, लेकिन इंटरव्यू में बड़े ही प्यार से और बड़े ही पुचकार से पवन सिंह की माँ ये कहना बिल्कुल नहीं भूलती हैं कि वो खून चाहे नकली हो या असली हो, लेकिन बेटे की ऐसी हालत देख के दिल घबरा जाता है। पवन सिंह भले ही शोहरत की बुलंदियों पर पहुंच गए हों, आज पवन सिंह से लोग मिलना चाहते हों, जुलना चाहते हों, उन्हें टच करना चाहते हों, उनके साथ सेल्फी लेना चाहते हों, लेकिन पवन सिंह को अपने माँ के साथ टाइम स्पेंड करना बहुत अच्छा लगता है। इस इंटरव्यू में बहुत सारी चीज़ों का खुलासा, पवन को लेकर बहुत सारी चीज़ों का खुलासा किया गया है। आप इस इंटरव्यू को ए टू जेड चैनल पर देख सकते हैं और फिलहाल हमारे चैनल पर आप इस इंटरव्यू की थोड़ी सी क्लिपिंग देख सकते हैं। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार gossip के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें।
नमस्ते, प्रणाम, जय श्री राम। मैं पवन सिंह आ रहा हूं 23 दिसंबर 2021 को बस्ती उत्तर प्रदेश के म- मखधाम मखौड़ा मखौड़ा मनवर महोत्सव में। तो इस महोत्सव में मुझे म, आमंत्रित करने के लिए हरैया बस्ती के माननीय विधायक बड़े भैया श्री अजय सिंह जी, वहां के समस्त जनता जनार्दन और डॉक्टर श्रेया मैडम को मैं दिल से धन्यवाद करता हूं। तो मिलते हैं तेईस दिसंबर को। जय श्री राम।